इस वक्त हमारे साथ बात करने के लिए DDG एनआर और chief vigilance officer narcotics control bureau के ज्ञानेश्वर सिंह जी मौजूद हैं। सर, जो जांच चल रही है मुंबई में क्रूज ड्रग्स के मामले में, Sameer Wankhede जी के एक उन्हीं के स्वतंत्र गवाह ने बहुत गंभीर आरोप लगाए।
एक स्वतंत्र गवाह के कुछ एफिडेविट्स कल सोशल मीडिया पर सर्कुलेट हो रहे थे, तो हमारे उप महानिदेशक दक्षिणी पश्चिम क्षेत्र ने एक रिपोर्ट सौंपी है। उसका संज्ञान लेते हुए हमारे महानिदेशक ने जांच सतर्कता विभाग को दी है।
तो सर, जांच शुरू हो चुकी है, आपने जांच ये शुरू कर दी है?
जी, आप ऐसा कह सकते हैं कि जांच के आदेश हो चुके हैं।
जांच के आदेश हो चुके हैं। सर, इस आरोप के बाद जो Sameer Wankhede जी हैं, क्या वो पद पे बने रहेंगे या इस बारे में आप क्या कहेंगे?
इस पे अभी टिप्पणी करना उचित नहीं होगा। जांच जैसे आगे बढ़ेगी, जो मौजूदा साक्ष्य होंगे उसके आधार पर निर्णय लिया जाएगा।
इस पूरे मामले पे सर कई सारे सवाल शुरू से खड़े होते आए हैं, जांच के तरीके पर और दूसरी चीजों पर। तो अभी तक NCB ने सर अपनी जांच में क्या पाया है?
NCB एक प्रोफेशनल ऑर्गेनाइजेशन है। हम अपना अन्वेषण बहुत ही निष्पक्ष और निष्काम सहज भाव से करते हैं। आरोप जितने भी लगे हैं उनमें आपको मुंबई में यथोचित जो उचित जवाब थे दिए गए, और ये जो तथ्य सामने आया है इसकी भी हम लोग जांच करने के लिए ओपन हैं और बहुत ट्रांसपेरेंट तरीके से जांच की जाएगी। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा।
आखिरी सवाल सर, क्या Sameer Wankhede जी अभी हम कह सकते हैं कि अपने पद पे बने रहेंगे और जांच इसी तरीके से चलती रहेगी आगे?
मैं फिर रिपीट करूंगा कि इस स्टेज पे ये कहना प्रीमेच्योर होगा। We'll take a call as the inquiry progresses. Thank you.
तो जिस तरीके से जांच आगे बढ़ेगी उसके हिसाब से आगे कार्रवाई की जाएगी। चीफ विजिलेंस ऑफिसर जो NCB के हैं ज्ञानेश्वर सिंह जी, उनका ये कहना है।